सो हेलो स्टूडेंट, आप सभी को जैसा पता है कि Jharkhand Board class 12 का मॉडल पेपर आ चुका है, जिसमें आपके टोटल 5 सेट दिए हुए हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे सबसे सेट नंबर 1, जिसमें आपको फिजिक्स के टर्म 1 के टोटल 35 क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। और क्वेश्चन से पहले हम कुछ देख लेते हैं हमारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या क्या हैं, जैसे कि हमें कितने क्वेश्चन आने वाले हैं। सभी क्लास 12 का है, फिजिक्स का पेपर है। टाइम होगा हमारे पास 1 our and 30 minutes, that means 1.5 घंटे का हमारा ये पेपर होगा। और टोटल मार्क्स होंगे ये आपके 35 मार्क्स होंगे। सारे क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, कंपलसरी हैं। टोटल 35 क्वेश्चन हैं। हर क्वेश्चन के लिए आपको 1 मार्क्स आपको दिया होगा और हर को, एक क्वेश्चन के लिए आपको 4 ऑप्शन दिए हुए होंगे। उसमें से आपको सही विकल्प का चयन करना है, यानी आपको करेक्ट आंसर को टिक करना है। अगर आप गलत आंसर होता है तो उसके कोई भी मार्क्स काटे नहीं जाएंगे। तो ये आपके हैं इंस्ट्रक्शन जो आपको पेपर में मिलेगा। स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि if the distance of a point from a positive charge increase the value of the potential at a point. कह रहा है किसी धन आवेश से किसी बिंदु की दूरी बढ़ जाती है तो बिंदु पर विभव का मान क्या होता है। जैसे हम कह रहा है क्या कैसा चार्ज है, एक प्लस चार्ज है ना, एक धनात्मक चार्ज है। तो कह रहा है कि इस पॉजिटिव चार्ज से अगर हम एट ए डिस्टेंस are पर, मान लो ये पॉइंट पी है, तो इस पी पॉइंट पर पोटेंशियल कितना होता है, तो पोटेंशियल होगा एट पी पॉइंट पर VP is equal to one by four pi epsilon naught into charge. कैसा चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है, जिसको हम विथ साइन रखते हैं ना, विथ साइन, ठीक। अगर नेगेटिव चार्ज होता तो माइनस साइन रखते। डिवाइड बाय डिस्टेंस कितना है, आर। ये होता है हमारा पोटेंशियल एट पॉइंट पी पर। तो देखो यहां से हमारा जो पोटेंशियल दिखेगा ये क्या है, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर है, यानी जैसे जैसे आर बढ़ेगा, यानी जैसे जैसे हमारा आर इंक्रीज करेगा, पोटेंशियल की वैल्यू क्या करेगी, डिक्रीज करेगी। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा कि जो पोटेंशियल होगा वो हमारा क्या करेगा, डिक्रीज करेगा, यानी करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 2 कह रहा है कि two charges spheres are separated at a distance d, exert a force F on each other. यानी दो चार्ज है, उनके बीच डिस्टेंस डी है और दो, दोनों एक दूसरे पर एफ फोर्स लगा रहे हैं। कह रहा है if charges are doubled and distance between the them is doubled then the force is. अब कह रहा है कि अगर दोनों चार्ज को हम डबल कर दें, ठीक है, चार्ज को डबल कर रहे हैं और उनके बीच जो डिस्टेंस है, डिस्टेंस को भी हम डबल कर रहे हैं, तो कह रहा है अब नया फोर्स क्या होगा। तो देखो फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का formula F equal to K Q one Q two by R square.
यहाँ पर डिस्टेंस अगर हम डी लेते हैं तो डी स्क्वायर कह रहा है कि अब बनाओ नया फोर्स एफ डैश हो जाता है, ठीक है। ये कब होता है, जब हम चार्ज को डबल कर रहे हैं। डबल करने का मतलब है कि जो Q1 था वो टू क्यू वन हो गया, जो Q2 था वो भी टू क्यू टू हो गया, यानी चार्ज को हमने डबल कर दिया। और डिस्टेंस को क्या कर रहे हैं, डिस्टेंस को भी हम डबल कर रहे हैं, यानी जो d था वो अब टू डी हो गया, यानी टू डी का स्क्वायर। सॉल्व करते हैं तो हमारे पास क्या आएगा, टू इंटू टू फोर हो जाएगा, फोर इंटू के क्यू वन क्यू टू, और इसे सॉल्व करोगे टू डी स्क्वायर का हो जाएगा फोर डी स्क्वायर। फोर से फोर कैंसिल, फिर से वैल्यू कितनी आ गई K Q one Q two by D square, जो कि हम देखा जाए तो ये फिर से एफ के इक्वल आ रहा है, ठीक है, ये फिर से एफ के इक्वल आ रहा है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, जो नया फोर्स होगा वो अभी भी एफ ही रहेगा, दैट मीन्स करेक्ट आंसर होगा हमारा option number A. Next question कहता है the relation between electric field E and potential V is, ठीक है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स चैप्टर का आपका क्वेश्चन है, आपको ये फॉर्मूला अच्छे से याद होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है कि इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल के बीच रिलेशन कैसा होता है। तो इसका जो रिलेशन होता होगा आप सभी को याद होगा, E equal to minus D V upon D X, ठीक है, minus D V upon D X. और कभी कभी अगर आर के फॉर्म में हो तो ई की वैल्यू होती है minus D V upon D R, ठीक है। तो ये लेसन हमें दिया था एक्स के टर्म में, ठीक है। तो हमें देखो ये लेसन कौन सा दिख रहा है हमें, correct lesson, correct, correct lesson हमें दिख रहा है option number A, E equal to minus D V upon D X, यानी option number A. Next question है, a positively charge glass rod attract an object, the object must be. क्या है, एक चार्ज रॉड है, कैसा चार्ज रॉड है, पॉजिटिव चार्ज रॉड है ना, यानी धनात्मक कांच की छड़ है, ठीक है, यानी एक रॉड है वो कैसा चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है उस पर। तो कह रहा है वो किस टाइप, टाइप के ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट करेगा। तो या तो अगर के सामने कोई अगर नेगेटिव चार्ज आ जाए तो भी ये इसे अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा, या फिर एक न्यूट्रल चार्ज आ जाए, ठीक है। देखो न्यूट्रल चार्ज आएगा तो क्या होगा, न्यूट्रल चार्ज कहने का मतलब है कि ये ऑब्जेक्ट क्या था हमारा, ये हमारा है न्यूट्रल, ठीक है, ये था हमारा नेगेटिव, ठीक। अब अगर न्यूट्रल चार्ज इसके सामने आता है तो क्या होता है, न्यूट्रल कहने का मतलब है कि इसमें जितने इलेक्ट्रॉन है उतने ही, मतलब जितने नेगेटिव चार्ज उतने ही पॉजिटिव चार्ज। तो क्या करेगा ये पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा ऐसे, और जितने नेगेटिव चार्ज इस सरफेस पे आएंगे लेफ्ट साइड में, उतने ही पॉजिटिव चार्ज कहाँ चले जाएंगे, राइट साइड में। दोनों के वैल्यू इक्वल होगी, जितने नेगेटिव उतने पॉजिटिव। तो अब क्या करेगा ये पॉजिटिव चार्ज इस नेगेटिव चार्ज को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा, यानी एक positive charge particle negative charge और न्यूट्रल चार्ज दोनों को अट्रैक्ट करता है, ठीक है, याद रखना दोनों को अट्रैक्ट करता है, चाहे वो न्यूट्रल नेगेटिव हो चाहे वो न्यूट्रल हो। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, if a dielectric be introduced between plate of a parallel plate capacitor the value of its capacitance. क्या होता है कि मान लो अगर ये हमारे पास एक कैपेसिटर है, ठीक है, तो इसका जो कैपेसिटेंस का फॉर्मूला क्या होता है, सी इक्वल टू होता है epsilon naught A by D, ठीक। अगर इसका प्लेट एरिया ए है और डिस्टेंस अगर इनके बीच डी है तो इसका कैपेसिटेंस का फॉर्मूला होता है epsilon naught A by D. अब क्या कह रहा है कि मान लो अब ये जो हमारे पास जो प्लेट था, ठीक है, इसके बीच के स्पेस को हमने क्या कर दिया है, फिलअप कर दिया एक डायलेक्ट्रिक से, जिसका डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या है, मान लो के, ठीक। अभी भी सब कुछ सेम है, अभी भी इसका एरिया ए है और इसके बीच का डिस्टेंस डी है। तो नया जो कैपेसिटेंस होगा सी डैश, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, के टाइम्स, ठीक है, जिसका डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट है K, K times epsilon naught A by D. तो देखो क्या हो रहा है, एप्सिलॉन नॉट के के हो गया और epsilon naught A by D को क्या लिख सकते हैं यहाँ से, इक्वेशन नंबर वन से सी। तो क्या दिख रहा है कि हमारा जो नया कैपेसिटेंस है वो के टाइम्स क्या हो रहा है, इंक्रीज कर जा रहा है, ठीक है, ये क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है के टाइम्स से। तो क्या होगा, इसका वैल्यू करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कैपेसिटेंस बढ़ जाता है अगर डायलेक्ट्रिक इंसर्ट करें प्लेट के बीच में। तो आते next question, Ohm's law is valid when the temperature of conductor, ठीक है, ओम्स लॉ हम पढ़ते हैं V equal to I R, ठीक है, V equal to I R ये किसके लिए वैलिड है, अगर आप इसका एग्जैक्ट डेफिनेशन याद करो तो ओम्स लॉ वैलिड होता है, और जिसका ग्राफ हम ऐसे देखते होंगे V equal to I R का, V और I के बीच में जो ग्राफ ऐसा बनता है, ठीक है, ये किसके लिए है, ये एट कांस्टेंट टेम्परेचर के लिए ही वैलिड है, ठीक है, कांस्टेंट टेम्परेचर, ठीक है, याद रखना कांस्टेंट टेम्परेचर, टेम्परेचर वेरी नहीं करना चाहिए, टेम्परेचर वेरी करेगा तो ओम्स लॉ वैलिड नहीं होगा। तो ओम्स लॉ जो हमारा होता है, ओम्स लॉ, ये किसके लिए वैलिड है, एट कांस्टेंट टेम्परेचर, इसलिए हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी स्थिर होना चाहिए तापमान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the example of a non ohmic resistance. Non ohmic resistance जो टेम्परेचर के साथ क्या होता हो, बढ़ता हो, ठीक है, या फिर वो, या फिर ऐसा करो कि ऐसा रेजिस्टेंस जो ओम्स लॉ को फॉलो नहीं, फॉलो नहीं करता है, ठीक है, क्या रखना, जो ओम्स लॉ को फॉलो नहीं करता है उसे हम कहते हैं नॉन ओमिक रेजिस्टेंस। और ये कौन से फॉलो नहीं करते हैं, वो होता है हमारा डायोड, क्योंकि डायोड कैसा है, डायोड होता है हमारा सेमीकंडक्टर, जिसको हम बोलते हैं अर्धचालक, ठीक है। तो जो सेमीकंडक्टर्स होते हैं वो ओम्स लॉ को फॉलो नहीं करते हैं। तो कौन सा सही एग्जाम्पल होगा, नॉन ओमिक रेजिस्टेंस, डायोड, यानी option number D. Next question है, Kirchhoff's first and second law for electrical circuits are consequence of. Kirchhoff's का first law and second law, ठीक है, बात करते हैं फर्स्ट लॉ। फर्स्ट लॉ को क्या कहते हैं, ठीक है, फर्स्ट लॉ को याद रखना, किरचॉफ्स के फर्स्ट लॉ को हम जंक्शन लॉ भी कहते हैं। कौन सा लॉ कहते हैं, जंक्शन लॉ, ठीक। और जो सेकेंड लॉ होता है इसे हम कौन सा लॉ कहते हैं, किरचॉफ्स के सेकेंड लॉ को, किरचॉफ्स के सेकेंड लॉ को हम कहते हैं लूप लॉ, ठीक है, अब आपको पता होगा जंक्शन लॉ क्या होता है और लूप लॉ क्या होता है। तो कह रहा है जब first law that mean junction law ये किस कंसीक्वेंस होता है, और जो सेकंड लॉ है लूप लॉ ये कौन सा कंसीक्वेंस होता है। तो याद रखना जो जंक्शन लॉ होता है ये होता है कंजर्वेशन ऑफ, ठीक है, याद रखना ये होता है कंजर्वेशन, ये होता है कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, ठीक है, जंक्शन लॉ याद रखना फर्स्ट लॉ कंजर्वेशन। एंड जो सेकंड लॉ हमारा लूप लॉ होता है ये होता है हमारा कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। दोनों काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ये दो क्वेश्चन बन सकते हैं हमारे, तो दोनों काफी इंपॉर्टेंट है। तो फर्स्ट लॉ किसको करता है हमारा, चार्ज को, यानी जो हमारा फर्स्ट लॉ होगा फर्स्ट लॉ चार्ज को करता है कंजर्वेशन, और सॉरी सेकंड लॉ होता है वो हमारा एनर्जी होता है, ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, ठीक है, एनर्जी। तो फर्स्ट लॉ करता है चार्ज को, सेकंड लॉ करता है एनर्जी को। तो देखो ऑप्शन नंबर बी में देखिएगा कि फर्स्ट लॉ करेगा electrical charge and second law करेगा एनर्जी को, ठीक है। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी विद्युत आवेश और ऊर्जा का संरक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन है the number of electrons for 1 coulomb of charges. 1 coulomb charge में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? तो Q इक्वल टू क्या होता है, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज हमने पढ़ा होगा कि कोई भी चार्ज होता है वो integral multiple of charge of electron के इक्वल होता है, यानी Q को हम लिख सकते हैं Q equal to N into E। तो N होता है हमारा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी Q by E। Q कितना गिवन है हमें, 1 कूलम, और एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है, E की वैल्यू वो होती है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ठीक है, दोनों कूलम कूलम से कूलम कैंसिल आउट हो गया। अब इसको सॉल्व कर लो तो ये हो जाएगा ten to the power nineteen divide by one point six, ठीक, यानी इसको और भी चाहे तो आप लिख सकते हो कि ten divide by one point six into ten to the power eighteen, okay. तो इसे और सॉल्व करोगे तो इसकी वैल्यू आएगी six point two five into ten to the power eighteen electrons, ठीक है, कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ठीक है, six point two five into ten to the power eighteen electrons. तो हमारा करेक्ट आंसर होगा option number A. Okay, next question है हमारा, a charge Q is enclosed by a Gaussian spherical surface of radius r. If the radius is doubled, then the outward electric flux will be. तो देखो क्या कह रहा है हमसे कि एक चार्ज Q है, ठीक है, ये एक स्फेरिकल सरफेस रेडियस r से इनक्लोज है, ठीक है, कितने रेडियस है ये, ये रेडियस r है, इनक्लोज है। तो कह रहा है स्पेस क्या होगा, इस पॉजिटिव चार्ज है तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकल रहा होगा बाहर, ठीक है, ये चार्ज है मान लो इसमें पॉजिटिव चार्ज क्या है तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स बाहर आ रहा होगा, ठीक, इसे कहते हैं इलेक्ट्रिक फ्लक्स, यानी number of electric field lines crossing the surface.
अब कह रहा है क्वेश्चन में कि अगर हम रेडियस को डबल कर दें, ठीक है, यानी अगर हम जो रेडियस आर था उसको हम डबल कर दे रहे हैं, ठीक है, रेडियस कितना कर दिया हमने, डबल कर दिया। अब ये आर कितना हो गया डिस्टेंस, रेडियस अब हो गया टू आर। तो कह रहा है अब रेडियस टू आर करेंगे तो फ्लक्स कितना क्रॉस करेगा। तो देखो क्या फ्लक्स में कोई चेंज आ रहा है, ध्यान देखो क्या इस फ्लक्स में कोई चेंज आया, जितना पहले क्रॉस कर रहा था अब बड़े वाले स्फीयर यानी टू आर रेडियस को भी उतना ही फ्लक्स क्रॉस करेगा। तो क्या फ्लक्स में कोई चेंज आया? नहीं, फ्लक्स उतना ही क्रॉस करेगा, ठीक है, फ्लक्स उतना ही क्रॉस करेगा। तो फ्लक्स में कोई चेंज आएगा? नहीं, कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है, फ्लक्स सेम ही रहेगा। इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर, इसे सी कर लेंगे, option number C remains unchange, यानी फ्लक्स में कोई चेंज नहीं करता है इलेक्ट्रिक फ्लक्स में। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the specific resistance of a rod of copper as compare to that of thin wire of copper. कह रहा है कि specific resistance of a rod of copper, ठीक है, एक कॉपर रॉड है उसका हमें स्पेसिफिक रेजिस्टेंस को कंपेयर करना है एक थिन वायर ऑफ कॉपर, ठीक है, वायर देखो सेम है, ठीक है, वायर क्या है, सेम है। तो देखो आर का फॉर्मूला क्या होता है, आर इक्वल टू होता है रो एल बाई ए, ये हम जानते हैं। रो को हम क्या कहते हैं, यहाँ पर जो रो होता है रो को ही हम कहते हैं स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। क्या कहते हैं इसे, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, या जिसे हम रेजिस्टिविटी भी कभी-कभी कहते हैं, ठीक है, इसे क्या कहते हैं, रेजिस्टिविटी, ठीक है। हिंदी मीडियम वाले, ठीक है, हिंदी मीडियम के जो भी स्टूडेंट है इसे क्या कहते हैं, विशिष्ट प्रतिरोध। तो क्या होता है कि जो हमारा रो होता है ये कौन सी प्रॉपर्टी है, ये किसी भी ऑब्जेक्ट या कहे कि मटेरियल प्रॉपर्टी है, यानी अगर सेम मटेरियल है तो उसका रो भी सेम होगा, वो चेंज नहीं करेगा। तो देखो पहले भी कॉपर रॉड था और अभी जो हम थिन वायर ले रहे हैं वो भी कॉपर का है, तो दोनों तो सेम है। अब दोनों सेम है तो क्या होगा, रो भी क्या होगा, रो भी सेम होगा, क्योंकि दोनों कॉपर है, क्योंकि दोनों सेम मटेरियल है, इसलिए। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा हमारा, ठीक है, सी। ये उसके थिकनेस पे डिपेंड नहीं करता है, उसके एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पे डिपेंड नहीं करता है, क्योंकि रॉड सेम है, दोनों कॉपर है, इसलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है the SI unit of electric flux. Electric flux का एसआई यूनिट क्या होता है, ठीक है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स, इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या होता है, फाई इक्वल टू क्या होता है, ई डॉट डी एस, ठीक, यानी ई का, ई क्या होता है हमारा इलेक्ट्रिक, ठीक है, और इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला यूनिट क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड का, इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला होता है वोल्ट पर मीटर, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड का यूनिट होता है वोल्ट पर मीटर। और डीएस, डीएस हो गया हमारा एरिया, ठीक, और एरिया का यूनिट क्या होता है, मीटर स्क्वायर। तो एक मीटर से एक मीटर कैंसिल, तो फ्लक्स का फॉर्मूला क्या आ गया, यूनिट वोल्ट मीटर, ठीक है। सिंपल कितना आ गया, वोल्ट मीटर, इसलिए करेक्ट आंसर होगा हमारा option number D, volt metre, SI unit of electric flux. Next question है, a wire P is half the diameter and half the length of a wire Q of similar material. कह रहा है एक क्यू है, क्यू एक, एक मटेरियल है जिसका लेंथ एल है, ठीक है, मान लो उसका लेंथ एल है और उसका डायमीटर डी है। कह रहा है आप एक और वायर पी है, ठीक है। अब पी वायर का देखो क्या कर रहा है, पी वायर का जो लेंथ है वो कितना है, हाफ है, यानी लेंथ तो इसका हाफ है, और इसका जो डायमीटर है, डायमीटर भी हाफ है, ठीक है, किससे, वायर के, क्यू वायर के कंपेयर में, तो इसका भी डायमीटर डी बाई टू है पी का। तो कह रहा है दोनों का रेजिस्टेंस का रेशियो क्या होगा। तो देखो रेजिस्टेंस का रेशियो क्या होता है, मान लो अगर क्यू जो रेजिस्टेंस है, ठीक है, क्यू वायर का जो रेजिस्टेंस है उसे हम आर क्यू से डिनोट करते हैं, तो आर क्यू इक्वल टू हो जाएगा rho into L by area. Area क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, और आर की जगह लिख सकते हैं हम डी बाई टू, क्योंकि डायमीटर है, डी बाई टू का होल स्क्वायर। तो ये हो जाएगा हमारा four rho L by pi D square, ये हो गया क्यू वायर का रेजिस्टेंस। अब हम निकालते हैं, ठीक है, पी वायर का रेजिस्टेंस, तो ये हो जाएगा रो, लेंथ कितना हो गया है एल बाई टू, और डायमीटर भी कितना हो गया है हाफ, ठीक है, डायमीटर कितना हो गया हाफ, तो हाफ तो डायमीटर है और रेडियस क्या होता है डायमीटर बाई टू, ठीक है, ध्यान देना ये कैलकुलेशन अच्छे से। तो इसे सॉल्व करते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा rho into L by two, ठीक, ये हो जाएगा हमारा पाई डी स्क्वायर बाई ये डी बाई टू और टू, ये हो जाएगा हमारा सिक्सटीन, ठीक है, ध्यान से करना कैलकुलेशन। तो ये हो जाएगा हमारा rho into L by eight, ठीक है, टू से कैंसिल होगा एट टाइम्स में और एट चला गया ऊपर, और eight, eight rho L by pi D square, ठीक है। तो अब देखो आर क्यू, ठीक है, तो कह रहा है द रेजिस्टेंस ऑफ, अब ध्यान रखना, resistance of P to that of Q, ठीक है, हमें पी से क्यू का रेशियो निकालना है, ठीक है, हमें जो रेशियो निकालना है वो R P by R Q का निकालना है, क्यू बाई पी मत कर लेना कभी। तो R P by R Q क्या हो जाएगा, आर पी का रेजिस्टेंस आ गया eight rho L by pi D square, ठीक, और क्यू का रेजिस्टेंस कितना आया था four rho L by pi D square.
Pi d square pi d square cancel, rho L से रो एल कैंसिल, और फोर से ये कैंसिल हो गया टू टाइम्स में, तो रेशियो कितना आ गया टू इज टू वन, यानी टू बाई वन। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, ध्यान देखना, हमें रेजिस्टेंस रेशियो पूछा है P to that of Q, यानी P और Q का अनुपात पूछा है ना, इसलिए। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, कह रहा name the material which gives less resistance with increase in temperature. वो कौन सा मटेरियल है जो लीस्ट रेजिस्टेंस इंक्रीज, ठीक है, जो कम रेजिस्टेंस ऑफर करता है जब टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो, ठीक है, टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो रेजिस्टेंस कैसे वेरी करता है, किसका कब से कम होता है, ऐसे वेरी करता है, ग्राफ देखना ऐसे, ठीक है, यानी टेम्परेचर बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस डाउन होगा, यानी घटेगा। ये किसके लिए होता है, ये होता है हमारा सेमीकंडक्टर। सेमीकंडक्टर मतलब हमारा हो गया अर्धचालक, और अर्धचालक होता है हमारा सिलिकॉन, ठीक है, तो याद रखना सिलिकॉन के लिए, यानी सेमीकंडक्टर के लिए ग्राफ होता है, ठीक है। सेमीकंडक्टर का रेजिस्टेंस डिक्रीज करता है विथ इंक्रीज इन टेम्परेचर, जिसको हम बोलते हैं अर्धचालक, ठीक, इसको बोलते हैं हम अर्धचालक। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी सिलिकॉन, क्योंकि सिलिकॉन होता है हमारा एक सेमीकंडक्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, an electron enters perpendicular to an uniform magnetic field, the path of the electron will be. ठीक है, कह रहा है हमारा एक इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा है ना, ठीक है, ये कैसा इलेक्ट्रिक फील्ड है, इनटू द पेपर, यानी क्रॉस वाला मैग्नेटिक फील्ड है ना, क्रॉस वाला मैंने मैग्नेटिक फील्ड बनाया, ये इनटू द पेपर है। तो कह रहा है कि इसमें एक इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, इंटर कर रहा है इसे, और कैसे वेरी कर रहा है, इंटर कर रहा है इसके परपेंडिकुलर, ठीक है, इलेक्ट्रॉन ऐसे आ रहा है वी के स्पीड से। तो कह रहा है कि इस पाथ ऑफ इलेक्ट्रॉन कैसा होगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन का पाथ कैसा होगा, तो इलेक्ट्रॉन का पाथ कैसा होगा, हमें जब पता है फोर्स का फॉर्मूला क्या आता है, E into V cross B, ठीक, वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड के बीच एंगल कितना है, 90 डिग्री, ठीक है, क्योंकि बी क्या है, इनटू द फील्ड बन रहा है, तो वी क्रॉस बी कितना हो जाएगा, दोनों के बीच एंगल 90, तो ई वी बी, ठीक है, और फोर्स क्या लगेगा इसमें, फोर्स अगर इसमें फोर्स देखा जाए, ठीक है, तो इसमें जो फोर्स लगेगा वो ध्यान देना, फोर्स लगेगा हमारा ऊपर, ठीक है, फोर्स ऊपर लगेगा, ठीक है, ऊपर क्यों लगेगा, क्योंकि वी क्रॉस बी करोगे, वी क्रॉस बी करोगे, और सिंस चार्ज क्या था, इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन चार्ज है, इसलिए फोर्स ऊपर लगेगा। और ये यानी ये, ये कैसा पाथ फॉलो करेगा, ये ऐसा पाथ फॉलो करेगा, ठीक है, कैसा पाथ फॉलो करता है, सर्कुलर, ठीक है। तो याद रखना जब भी इलेक्ट्रिक कोई भी चार्ज किसी यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड को परपेंडिकुलर एंटर करता है तो कैसा पाथ वो, वो फिर इन फॉलो करता है इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन वो पाथ फॉलो करता है सर्कुलर पाथ, ठीक है। इसलिए हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है if E A be the electric field strength of a short dipole at a point on axial line, ठीक है, ई ए क्या है हमारा एक्सियल पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड का स्ट्रेंथ है, और ई ई क्या है electric field to that of equatorial line पर at the same distance, then दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड में रिलेशन क्या होगा। तो देखो क्या कह रहा है हमसे क्वेश्चन कि मान लो अगर ये एक डायपोल है, ठीक है, अब कह रहा है मान लो dipole minus Q plus Q हो गया, ठीक, मान लो इससे एट ए डिस्टेंस डी पर या फिर एट ए डिस्टेंस आर पर ये हो गया एक्सियल पॉइंट, ठीक है, एक्सियल पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड मान लो है ई ए, ठीक है, और एक है इक्वेटोरियल पॉइंट, ये भी मान लो डिस्टेंस सेम डिस्टेंस का है हमसे ना, सेम डिस्टेंस का है समान दूरी पर, तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगा वो मान लो हो गया ई ई, इसको कहते हैं इक्वेटोरियल। दोनों का फॉर्मूला क्या होता है, तो एक्सियल पॉइंट का फॉर्मूला होता है two K P by R cube, ठीक है, एक्सियल पॉइंट का, और electric field at equatorial point पर होता है के पी अपॉन आर क्यूब। ये किसके लिए, शॉर्ट डायपोल के लिए याद रखना, ये सिर्फ शॉर्ट डायपोल के लिए ही वैलिड है ये फॉर्मूला। तो के पी अपॉन आर क्यूब, तो देखो दोनों मिलन क्या आ गया ई ए और ई पी में, यानी ई ए को वैल्यू लिख सकते हैं two times of K P upon R cube, ठीक, यानी E A is equal to two times और के पी अपॉन आर क्यूब को क्या लिख सकते हैं यहाँ से, electric field at equatorial line, ठीक है, तो यानी इलेक्ट्रिक फील्ड एट एक्सियल क्या होता है वो टू टाइम्स होता है electric field strength at equatorial line. तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से याद रखेंगे इस क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है two parallel conductors carrying current in the same direction. दो पैरेलल कंडक्टर्स हैं, दोनों एक सेम डायरेक्शन में मूव फॉलो कर रहे हैं, तो दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट रिपेल, ना ही अट्रैक्ट ना ही रिपेल या कुछ नहीं। तो कह रहा है कि दो ऐसे वायर है ना, कैसे वायर है, पैरेलल वायर है, और दोनों में करंट कैसा फ्लो कर रहा है, सेम डायरेक्शन में, ध्यान देना आई वन और आई टू कह रहा है सेम डायरेक्शन में, तो इनके बीच फोर्स कैसा लगता है, इनके बीच फोर्स लगता है अट्रैक्टिव, यानी दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे, क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। अगर सेम डायरेक्शन में है तो अट्रैक्ट करेंगे, अगर दोनों का डायरेक्शन अपोजिट होता तो रिपेल करते, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, एक दूसरे को आकर्षित करेंगे। ओके, तो अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्या the unit of capacity of a capacitance will be, ठीक है, किसी भी कैपेसिटर का कैपेसिटेंस को हम सी से डिनोट करते हैं, ठीक है, सी, और इस सी का यूनिट क्या होता है, हमने पढ़ा होगा बहुत, यूनिट, यूनिट होता है हमारा फैराड, ठीक है, और आपने कभी कभी बहुत यूज किया होगा माइक्रोफैराड, आपने देखा होगा म्यू एफ लिखा होता है, वो होता है माइक्रोफैराड, ठीक है। तो जनरली यूनिट क्या होता है, फैराड। इसका करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, फैराड।
Option number D question number nineteen है, according to the Ampere circuital law, ठीक है, कौन सा इक्वेशन सही है? तो एम्पियर सर्किटल लॉ क्या कहता है कि the line integral of B dot D L, ये क्या होता है? ये होता है mu naught times by I enclose, ठीक है, mu naught times by I enclose, यानी अगर किसी भी वायर से अगर करंट आई फ्लो कर रहा है तो इसके एट ए डिस्टेंस आर पर इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे निकालते थे, सॉरी मैग्नेटिक फील्ड कैसे निकालते थे अगर आई करंट इससे फ्लो कर रहा है तो, तो एक गॉसियन लूप बनाते थे, ठीक है, यानी इसे एक एम्पियर लूप बनाते थे, इसे हम एक एम्पियर लूप कहते थे, इसे एम्पियर लूप। एम्पियर लूप बनाकर हम निकाल देते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड इस पॉइंट पर कितना बनेगा, पी पॉइंट पर, ठीक है। उसके हम कौन सा यूज करते थे, उसके लिए हम एम्पियर सर्किटल लॉ यूज करते थे। और इसका एक्सप्रेशन याद रखना, B dot D L is equal to mu naught I, ठीक है, यहाँ डॉट प्रोडक्ट होता है बी डॉट डी एल के साथ और ये म्यू नॉट इंटू आई होता है, आई इनक्लोज। तो करेक्ट आंसर होगा option number B. Next question है, a charge Q is moving in uniform electric field B such that velocity is perpendicular to B, then the force acting on the charge is. तो अभी इस, इससे पहले हमने क्वेश्चन किया था, ठीक है, कि कोई भी चार्ज अगर, अगर कोई चार्ज है वो अगर किसी मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करता है विथ वेलोसिटी v, तो उससे जो फोर्स लगता है, फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, Q into V cross B, ठीक है, क्या होता है, Q into V cross B। अब चार्ज Q है और उनके बीच जो फोर्स, जो क्रॉस, क्रॉस मतलब होता है V B साइन थीटा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एंगल क्या कह रहा है, कह रहा है कि जो मैग्नेटिक फील्ड और वेलोसिटी है वो एक दूसरे क्या क्या है, परपेंडिकुलर है, लंबवत है, लंबवत है that means theta equal to 90 degree, और साइन 90 के लिए कितनी होती है, 1, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, क्यू वी बी, क्योंकि साइन 90 कितना होता है, theta is equal to 90, this implies sine 90 is equal to 1, okay. तो क्या फोर्स कितना लगेगा उस पर, उस पर जो फोर्स लगेगा उसकी वैल्यू होगी क्यू वी बी। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा option number B, Q V B. Next question कहता है हमसे the expression for Lorentz force is, ठीक है, लॉरेंज फोर्स क्या होता है, लॉरेंज फोर्स को हम ए से नोट करते हैं, ठीक है, और ये क्या होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, यानी ये कुछ होता है force, electrostatic force plus magnetic force, ठीक है, किसी चार्ज पर लगने वाला electrostatic force and magnetic force. तो जो इलेक्ट्रो जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगता है उसका फॉर्मूला होता है क्यू इंटू ई, हमने पढ़ा इलेक्ट्रोस्टैट्स में, और magnetic effect of current chapter में हमने पढ़ा है किसी चार्ज पर जो फोर्स लगता है वो होता है Q into V cross B, यानी मैग्नेटिक फोर्स तभी लगेगा जब चार्ज मूव कर रहा हो, जब उस पर वेलोसिटी हो।
और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कब लगता है? जब चार्ज रेस्ट पे हो, ठीक है, या फिर वो मूव कर रहा हो तब भी लगता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। तो यहाँ से अगर हम क्यू को अगर कॉमन लें तो फॉर्मूला बन जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड ई, ठीक है, E plus Q into V cross B, ठीक है, ये हो गया हमारा वेक्टर फॉर्म में। ओके, तो इसे चाहे तो आप सिंप्लीफाई अगर वेक्टर साइन यूज नहीं करना चाहते हो तो Q into E plus V cross B, ठीक है। तो देखो करेक्ट आंसर कौन सा हमारा होगा, ये इक्वेशन में कहाँ दिख रहा है, क्यू कॉमन है और E plus V cross B, ये दिखेगा आपको ऑप्शन नंबर सी में। ध्यान से देखना, ऑप्शन नंबर सी सही है यहाँ पर, गलती से कभी भी ऑप्शन नंबर डी मत कर देना, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट नहीं है, उसमें क्यू मिसिंग है एक। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा option number C. Next question है, what is the value of angle of dip at magnetic equator. Magnetic equator पर हमारा एंगल ऑफ डिप क्या होता है? तो देखो एंगल ऑफ डिप अभी आपने पढ़ा होगा, ये होता है हमारा horizontal component of earth magnetic field, ये होता है हमारा vertical component of earth magnetic field, और अर्थ का टोटल मैग्नेटिक फील्ड इधर ये होता है, और इसे कर देते हैं हम एंगल ऑफ डिप, ठीक है, इसे हम कर देते हैं, ये एंगल होगा, अगर हम इसे फाई करते हैं तो ये हो जाएगा हमारा एंगल ऑफ डिप। तो देखो एंगल ऑफ डिप इक्वेटर पे कितना होगा, इक्वेटर मतलब हॉरिजॉन्टल, तो ये, ये लाइन जो है ना, ये लाइन ऊपर शिफ्ट कर जाएगा, ऊपर शिफ्ट करेगा तो ये एंगल कितना हो जाएगा, जीरो, यानी जो फाई हमारा वो इक्वेटर पे कितना होता है, इक्वेटर पे एंगल ऑफ डिप हो जाता है जीरो डिग्री। तो इसका करेक्ट आंसर होगा हमारा option number A, angle of dip magnetic equator पर जीरो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the angle of dip at a place where horizontal component of earth magnetic field is equal to the vertical component. तो एंगल ऑफ डिप को ऐसे नोट करते हैं, मान लो टेन फाइव, ठीक, कह रहा है कि और ये होता है vertical component of earth magnetic field divide by horizontal component of earth magnetic field. तो कह रहा है कि यहाँ पर जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, ठीक है, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वो वर्टिकल कंपोनेंट के इक्वल है, equal to the vertical component, ठीक है, यानी दोनों इक्वल है। जो क्षैतिज घटक है वो, वो ऊर्ध्वाधर घटक के बराबर है, ये दोनों इक्वल हो जाएं तो इसको लिख सकते हैं B V upon B V, दोनों इक्वल हैं तो बी वी से B V cancel one times में। तो अगर टेन फाइव की वैल्यू वन है, that means angle of dip one है, तो वन कब आता है, वन होता है टेन फोर्टी फाइव डिग्री के लिए, किसके लिए, टेन फोर्टी फाइव डिग्री के लिए। दिस इम्प्लाइज फाइव कितना होना चाहिए, फाइव हो जाएगा हमारा फोर्टी फाइव डिग्री, यानी एंगल ऑफ डिप कितना होता है उसमें फोर्टी फाइव होता है जब दोनों कंपोनेंट इक्वल हो। ओके, तो हमारा करेक्ट आंसर होगा option number C.
नेक्स्ट क्वेश्चन है the magnetic line of force inside a bar magnet, ठीक है, ध्यान रखना बार मैग्नेट, मान लो ये एक हमारा बार मैग्नेट है, ओके, ये हमारा हो गया बार मैग्नेट, ये हो गया इसका नॉर्थ पोल और ये हो गया इसका साउथ पोल। अब हमने देखा है कि हमने जो पढ़ा होगा अब तक कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन कैसे निकलती है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन साउथ से निकलती, नॉर्थ से निकलती है और साउथ में इंटर करती है ऐसे, ठीक है, नॉर्थ से निकलती है और साउथ में इंटर करती है। सिमिलरली ऐसे भी इंटर करेगा, नॉर्थ से निकलेगा और साउथ में इंटर कर देगा, यानी साउथ से इंटर करता है ऐसे। तो कह रहा है लेकिन हमसे पूछा इनसाइड, ठीक है, बार मैग्नेट के इनसाइड में क्या होगा, यानी उसके अंदर कितना होगा। तो देखो अंदर में क्या होता है, अंदर में क्या होता है, जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स है वो साउथ से नॉर्थ जाती है, क्योंकि हमें पता है मैग्नेटिक फील्ड लाइन से क्लोज लूप फॉर्म करती है। अगर इसे क्लोज लूप फॉर्म करना है तो इसे लूप भी कंप्लीट करना पड़ेगा। अब ये लूप देखो ऊपर भी, ऊपर भी लूप कंप्लीट हो गया, नीचे भी लूप कंप्लीट हो गया, लेकिन बार जो मैग्नेट है उसके अंदर क्या हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन साउथ से नॉर्थ जाती है, ठीक है। इनसाइड क्या होता है, inside, inside magnetic field line south pole से नॉर्थ पोल की ओर मूव करती है, ठीक है। इसलिए करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी इस ध्रुव से इन ध्रुव तक होती है चुंबकीय लाइन, यानी चुंबकीय रेखा है। ओके, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्या है magnetic element of earth are, magnetic element of earth होता है जो हमने अर्थ मैग्नेटिक मैग्नेटिज्म चैप्टर में पढ़ा होगा, तो उसमें ये मैग्नेटिक एलिमेंट्स होते क्या क्या है, क्या ये आयरन निकेल या कुछ ऐसे एलिमेंट्स होते हैं? नहीं, ये होते हैं थ्री क्वांटिटीज, ठीक है। ये वो तीन क्वांटिटीज हैं जो डिस्क्राइब करते हैं magnetic behaviour of the earth, ठीक है। ये वो तीन राशियां होती हैं जो पृथ्वी के चुंबकीय व्यवहार का वर्णन करती हैं, यानी किसी भी प्लेस में कितना मैग्नेटिक फील्ड होगा, अर्थ के किसी भी एक फिक्स पॉइंट पर कितना मैग्नेटिक फील्ड होगा, उसे कैलकुलेट करने के लिए हमें ये तीन क्वांटिटी चाहिए होती है। और वो आपको भी पता होगा, आपने पढ़ा होगा, magnetic declination, angle of dip and horizontal component of earth, ये तीन क्वांटिटी आप याद रखेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर होगा हमारा option number C. Question number 26 है, if 50 milli henry coil carries a current 4 ampere the energy stored in it in joule, ठीक है। किसी इंडक्टर में यानी कुंडली में अगर जिसका 5 मिली हेनरी है उसका इंडक्टर इंडक्टेंस है और जिसमें 4 एम्पियर की धारा फ्लो हो रही है, तो उसमें कितनी एनर्जी स्टोर होगी। तो जो एनर्जी स्टोर होता है ई, ठीक है, वो फॉर्मूला होता है हाफ एल आई स्क्वायर। तो रखते हैं यहाँ पर एनर्जी में हाफ, इंडक्टेंस कितना दिया है 50 मिली हेनरी, यानी 50 into ten to the power minus three, और करंट कितना है 4 एम्पियर, यानी 4 का स्क्वायर। सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा हमारा 25 टाइम्स में, तो ये हो गया हमारा 25 into sixteen into ten to the power minus three.
ठीक है, एंड 25 इंटू सिक्सटीन कितना हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा हमारा total 400 into ten to power minus three joule. और इसे क्या सकते हैं, इसे हम लिख सकते हैं 0.4 जूल। ठीक है, तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा होगा, करेक्ट आंसर होगा हमारा option number A 0.4 joule. आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, the polarity of induce EMF is found by, ठीक है, यानी किसी लूप में अगर ईएमएफ जो चेंज होता है, अगर उसमें अगर कोई फ्लक्स चेंज हो रहा है, यानी अगर कोई लूप है इसमें जो मैग्नेटिक फ्लक्स अगर चेंज कर रहा है, ठीक है, टाइम के साथ, तो उसमें जो इसमें क्या होता है, इसमें एक ईएमएफ इंड्यूस होता है। वो इंड्यूस ईएमएफ का एक एक पोलैरिटी होगा। अगर ये ईएमएफ इंड्यूस हुआ है तो इसका कौन सा टर्मिनल पॉजिटिव है, कौन सा नेगेटिव, ये भी हो सकता है, चाहे तो नेगेटिव इधर आ जाए, पॉजिटिव इधर आ जाए, ये भी हो सकता है। तो ये कौन सा रूल, इसको हमें, हमें किस रूल के थ्रू हमें पता चलता है कि ईएमएफ का जो पोलैरिटी है वो कैसा होगा, ऑप्शन नंबर ए के जैसा होगा या टू के जैसा होगा, ये हमें किसने बताया था, ये हमें बताया था हमें लेंज लॉ ने। ठीक है, लेंज लॉ ने, लेंज जो साइंटिस्ट लेंज थे उन्होंने बताया था कि पोलैरिटी कैसी होगी, वो बताया था हमें लेंज ने। क्वेश्चन नंबर 28 है, a proton, a neutron and alpha particle have equal kinetic energy compare the radius of their path when a normal magnetic field is applied. तो जब भी किसी मैग्नेटिक फील्ड में अगर चार्ज पार्टिकल इंटर करता है तो उसकी जो, तो वो एक सर्कुलर पाथ में मूव करता है, और उसके रेडियस का फॉर्मूला क्या होता है, आर इक्वल टू होता है M V by Q B. ठीक है, रेडियस ऑफ फ्री रेडियस का फॉर्मूला होता है। अब कह रहा है सबकी काइनेटिक एनर्जी इक्वल है, अगर काइनेटिक एनर्जी इक्वल है तो इसे क्या सकते हैं, एम वी को, एम वी होता है हमारा मोमेंटम, यानी इसे हम सकते हैं पी बाई क्यू बी। ठीक है, और पी बाई क्यू बी का क्या होता है, इसे अब थोड़ा सा देख लो कि जो काइनेटिक एनर्जी होता है, काइनेटिक एनर्जी को लिखते हैं P square by two M B. तो पी की वैल्यू कितनी जाएगी, पी की वैल्यू हो जाएगी under root of two M K E kinetic energy. तो यहाँ से सकते हैं आर की वैल्यू सकते हैं under root of two M into kinetic energy by Q B. ठीक, अब कह रहा है कि ये जो तीन पार्टिकल्स हैं, proton, neutron and alpha particle, ये सेम मैग्नेटिक फील्ड में इंटर कर रहे हैं और सभी ये काइनेटिक एनर्जी इक्वल है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि जो रेडियस होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके हो जाएगा, under root of M by Q. ठीक है, ये इस पर डिपेंड करेगा क्योंकि और सभी तो सभी के लिए इक्वल है, काइनेटिक एनर्जी सबकी इक्वल है, ठीक, सबके लिए मैग्नेटिक फील्ड भी इक्वल है और नंबर टू कांस्टेंट है, सभी के लिए इक्वल हो जाएगा। तो ये आ जाएगा सभी का रेडियस। ये सभी का रेडियस किस पे डिपेंड करेगा, हर चार्ज पार्टिकल के मास के स्क्वायर रूट पे डिवाइड बाय चार्ज पे।
तो सबसे पहले निकालते हैं अल्फा प्रोटॉन के लिए। तो रेडियस ऑफ प्रोटॉन तो ये कितना हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा मास ऑफ प्रोटॉन को अगर हम एम लिख लेते हैं और इस पर चार्ज क्यू है तो इसको हम क्यू लिखते हैं। अब बात करते हैं हम ड्यूट्रॉन के लिए। तो ड्यूट्रॉन क्या होता है, ड्यूट्रॉन एक ऐसा पार्टिकल है जिसका मास होता है 2 times of mass of proton, यानी टू एम, और चार्ज कैसा होता है, सेम चार्ज होता है as a charge of proton, अगर हम बात करें सिर्फ मैग्नीट्यूड की तो। और हमारा जो रेडियस फॉर अल्फा पार्टिकल होगा वो किसके प्रोपोर्शनल होगा, तो अल्फा पार्टिकल का जो मास होता है वो 4 times of mass of proton हो जाता है और उसका जो चार्ज होता है वो 2 times of charge of proton होता है। तो हमें इन सभी का रेशियो फाइंड करना है। तो रेशियो कैसा कैसा होगा, तो radius of proton, radius of deuteron और रेडियस ऑफ अल्फा पार्टिकल का रेशियो निकालना है। तो ये हो जाएगा m by q, under root m by q, ये हो जाएगा under root of two into under root of m by q, और ये हो जाएगा अंडर रूट ऑफ, सॉल्व करो तो ये वैल्यू फिर से हो जाएगा under root of four by two into under root of m by q. ठीक, देखो ये टू है, अंडर रूट फोर टू हो जाएगा और नीचे टू है, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, और m by q, m by q, m by q cancel हो जाएगा, तो रेशियो क्या बच जाएगा one is to under root two is to one. ठीक है, काफ़ी थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन आपको लग सकता है, थोड़ा सा एग्जाम में इसको सॉल्व करने में आपको टाइम लग सकता है। तो याद रखेंगे रेशियो कितना आएगा one is to root two is to one, यानी करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। इस क्वेश्चन को एक बार फिर से पॉज करके आराम से खुद से सॉल्व करना। ओके, अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कह रहा है current of 10 ampere is passing through a long wire which has semi circular loop of radius 20 centimetre as shown in the figure. The magnetic field produced at the centre of loop. यानी कह रहा है कि इस सेंटर पे बताओ मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा अगर करंट ऐसे फ्लो कर रहा है, यानी करंट ऐसे आ रहा है, ऊपर गया, फिर करंट ऐसे निकल गया, ठीक है, करंट ऐसे जा रहा है, तो पूछे बताओ सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा इस पॉइंट पर, ठीक है, सेंटर पे। तो सेंटर पे जो मैग्नेटिक फील्ड बनता है उसका फॉर्मूला होता है B equal to mu naught by two R, ठीक है, अगर रेडियस आर, रेडियस आर है, into theta by two pi, ठीक है, ये फॉर्मूला होता है। अब थीटा कितना है, तो देखो थीटा यहाँ एंगल कितना बना रहा है, ये पूरा, ये पूरा एंगल बनता है 180 डिग्री, जिसको हम लिखते हैं पाई। एंगल कितना है ये, ये एंगल बन जा रहा है यहाँ पर पाई का। तो मैग्नेटिक फील्ड कितना हो जाएगा, मैग्नेटिक फील्ड हो जाएगा B equal to mu naught by two R into theta हो जाएगा pi by two pi. Solve करेंगे तो इसे पाई को पाई रख देते हैं अभी, ठीक, इसे रख देते हैं पाई बाई टू पाई। इसे और सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा mu naught by four pi into pi by R. और mu naught by four pi की वैल्यू होती है ten to the power minus seven into pi, और आर की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी सेंटीमीटर, ट्वेंटी सेंटीमीटर कौन सकते हैं पॉइंट टू मीटर। तो यह वैल्यू कितनी हो जाएगी टोटल, ये वैल्यू हो जाएगी हमारी ten to the power minus seven into pi, और ये हो जाएगा फाइव पाई, यानी five pi into ten to the power minus seven. ठीक है, अच्छा इंटू एक आई भी करंट आई, आई हाँ एक आई मिसिंग है, इसे आई लिख लेना, ये हो जाएगा आई। ठीक है, करंट आई, और करंट आई की वैल्यू कितनी थी टेन एम्पियर, तो इंटू टेन, तो कितना आ जाएगा, इसे सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा five pi into ten to the power minus six tesla, और इसे चाहे तो हम सकते हैं फाइव पाई माइक्रो टेस्ला। ठीक है, कितना आ जाएगा फाइव पाई माइक्रो टेस्ला। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा हमारा option number B, five pi micro tesla. ठीक है, कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, थोड़ा सा तो आपको टाइम लगेगा करने में यहाँ पर। ठीक है, फॉर्मूला याद रखेंगे आप, magnetic field at the centre of the loop. ठीक है, ये क्या था, सेमी सर्कुलर था। अच्छा पूछो कि ये स्ट्रेट वायर के चलते कितना मैग्नेटिक फील्ड बनेगा, तो इस स्ट्रेट वायर जो हो गया दो पार्ट, इसके चलते सेंटर में मैग्नेटिक फील्ड नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों इस पॉइंट से ही क्रॉस कर जा रहे हैं, जब भी इस पॉइंट से क्रॉस कर जाते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड नहीं बनता है उस लाइन पर, जिस यानी खुद वायर के लाइन में मैग्नेटिक फील्ड नहीं बनता है, इसलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक current of two ampere flows in system of conductor as one figure, then potential difference between V A and V B. ठीक है, ये आपको डायग्राम दिया है, तो पूछ रहा है ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा। तो उसको सॉल्व करते देखो, ऊपर का वायर, ऊपर का जो वायर है जो टू एम्पियर करंट आ रहा है, इसे हम ड्रॉ करते हैं अगर, तो कुछ इस टाइप से हमारे पास है। ठीक है, इधर से हमारा करंट टू एम्पियर फ्लो कर रहा है, ये टू ओम है, ये थ्री ओम हो गया हमारा, ये फिर से हो गया हमारे पास थ्री ओम, ये हो गया हमारा टू ओम। ये पॉइंट हमें ए और पॉइंट बी, और इसी पॉइंट के बीच हमें निकालना है पोटेंशियल डिफरेंस। तो अगर थोड़ा ध्यान दें तो ये टू एम्पियर और ये थ्री एम्पियर आपस में सीरीज में है, सिमिलरली नीचे भी थ्री एम्पियर और टू एम्पियर आपस में सीरीज में है, तो थ्री ऊपर का टू प्लस थ्री हो जाएगा फाइव, नीचे भी ये मिलके हो जाएगा फाइव सीरीज में है तो फाइव ओम हो गया, नीचे भी सीरीज में दोनों मिलके फाइव ओम हो गया। अब ये फाइव ओम फाइव ओम आपस में हो जाएंगे पैरेलल में, तो पैरेलल हो जाएंगे तो इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना आ जाएगा, इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना आ जाएगा फाइव और फाइव का तो इसका इक्विवेलेंट निकालेंगे तो ये ये बन जाएगा टू एम्पियर, ठीक। अभी आ गया फाइव, नीचे भी आ गया फाइव ओम, ठीक। और फाइव और फाइव का इक्विवेलेंट कितना जाता है, ये हो जाता है हाफ, ठीक। तो कितना हो जाएगा इनका इक्विवेलेंट, इनका जो आर इक्विवेलेंट आ जाएगा, आर इक्विवेलेंट हो जाएगा टू पॉइंट फाइव ओम। अगर R equal to two point five ohm आ गया। अब आर इक्विवेलेंट भी हमें फाइंड करने की जरूरत नहीं है। अब थोड़ा थोड़ा सा अगर ध्यान दो यहाँ पर इस पॉइंट पर कि अगर टू एम्पियर का करंट आ रहा है और नीचे ऊपर भी फाइव एम ओम है, नीचे भी फाइव ओम है, दोनों अगर सेम रेजिस्टेंस में मिल जा रहे हैं तो करंट क्या होगा, करंट भी इक्वली पार्ट में डिवाइड होगा। यानी ऊपर से करंट कितना फ्लो करेगा, वन एम्पियर, नीचे से करंट कितना फ्लो करेगा, वन एम्पियर, क्योंकि रेजिस्टेंस इक्वल है। तो ऊपर भी current one flow one ampere flow करेगा और नीचे भी करंट वन एम्पियर फ्लो करेगा। अब करंट अगर वन एम्पियर फ्लो कर रहा है तो अब देखो ए पॉइंट और बी पॉइंट का पोटेंशियल कितना कितना निकालना है, हमें V A minus V B निकालना है। तो अगर यहाँ पर अगर ध्यान दें तो ऊपर वाले से करंट फ्लो कर रहा है। अब देखो डायग्राम यहाँ पर, ठीक है, थोड़ा सा क्वेश्चन है ये कॉम्प्लिकेटेड, थोड़ा सा कैलकुलेशन करना है इस क्वेश्चन में। अब देखो यहाँ पर टू ओम का रेजिस्टेंस है, यहाँ पर थ्री ओम का रेजिस्टेंस है, ठीक। यहाँ पर इसमें करंट फ्लो कर रहा है ऊपर में भी वन एम्पियर, नीचे भी करंट फ्लो कर रहा है, नीचे भी फ्लो कर रहा है करंट वन एम्पियर। तो यहाँ का पोटेंशियल कितना हो जाएगा, तो पॉइंट ए का पोटेंशियल हो जाएगा two into A, two into one कितना हो जाएगा, यहाँ का पोटेंशियल टू वोल्ट, ठीक। यहाँ का potential three into one, V equal to I R से करेंगे तो आई हो गया वन एम्पियर, आर हो गया थ्री ओम, तो यहाँ हो जाएगा थ्री वोल्ट। तो V A minus V B कितना हो जाएगा, V A minus V B, तो देखो वी ए हो गया हमारा two volt minus V B कितना हो गया थ्री वोल्ट, कितना आ जाएगा माइनस वन वोल्ट। तो करेक्ट आंसर क्या होगा हमारा, माइनस वन वोल्ट। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या होगा हमारा, माइनस वन वोल्ट होगा हमारा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, why is Wheatstone bridge more accurate than other method of measuring resistance. जब हम व्हीटस्टोन ब्रिज यूज करते हैं तो क्या होता है व्हीटस्टोन ब्रिज में, व्हीटस्टोन ब्रिज होता है इस टाइप से हमारा अरेंजमेंट होता है, ठीक, पी क्यू आर एस ऐसा लगा होता है अरेंजमेंट। यहाँ पर एक बैटरी लगी होती है जिसका पोटेंशियल मान लो वी है, और ये पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच में एक लगाते हैं हम गैल्वेनोमीटर, ठीक है, यहाँ हम लगाते हैं गैल्वेनोमीटर। तो क्या होता है कि इसमें जब ये दोनों बैलेंस हो जाते हैं, यानी जब P बाई क्यू रेजिस्टेंस का रेशियो आर बाई एस के इक्वल होता है, उसमें गैल्वेनोमीटर कितना रीडिंग शो करता है, जीरो। उसमें रीडिंग कितनी होती है, जीरो। ठीक है, तो जीरो जब शो करता है तो इसी मेथड को कहते हैं जब गैल्वेनोमीटर जीरो डिफ्लेक्शन शो करे, दैट मीन उस समय गैल्वेनोमीटर से कोई भी करंट फ्लो नहीं कर रहा है। अब करंट फ्लो नहीं कर रहा है, इसको हम कहते हैं नल मेथड। क्योंकि करंट फ्लो नहीं करना that means no deflection, no deflection मतलब नल मेथड। ठीक है, इसलिए क्या रखना, क्योंकि एक शून्य विधि है, क्योंकि जब भी ये रेशियो इक्वल होता है उसमें गैल्वेनोमीटर जीरो करंट शो करता है, इसलिए इसको कहते हैं हम नल मेथड, यानी option number A. Next question है, थ्री इक्वल कैपेसिटर हमें अरेंज किए हुए हैं इस फॉर्म में, तो कह रहा है ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस क्या होगा। तो देखो इस टाइप के सर्किट को सॉल्व करने के लिए एक मैं इजी मेथड बताता हूँ कैसे। देखो इस पॉइंट का पोटेंशियल ए, अब अगर ये ऊपर एक वायर से जुड़ा हुआ है तो यहाँ का पोटेंशियल ए, सिमिलरली इधर से आते हैं, इस पॉइंट का पोटेंशियल बी, तो ये भी एक वायर से जुड़ा हुआ है तो यहाँ पर भी पोटेंशियल बी। अब देखते हैं ये रेजिस्टेंस, अब बनाते हैं पॉइंट ए, ये बनाते हैं पॉइंट बी। तो देखो पहला कैपेसिटर ए और बी पॉइंट के बीच में जुड़ा हुआ है, ठीक है, ए और बी के बीच में जुड़ा हुआ है, तो ए और बी के बीच में लगा लिया एक कैपेसिटर। ठीक, कैपेसिटर नंबर टू की बात करते हैं, तो देखो ये भी बी पॉइंट और ए पॉइंट के बीच में जुड़ा हुआ है, तो कैपेसिटर नंबर टू भी आ जाएगा वन और बी के बीच में। थर्ड कैपेसिटर से देखते हैं, देखो ये भी ए पॉइंट और बी पॉइंट पे जुड़ा हुआ है, तो इसे भी हमने जोड़ लिया ए पॉइंट और बी पॉइंट पे। अब बताओ ये सभी की कैपेसिटेंस सी सी है, अभी किसमें आ गए? देखो अब ये सिंपल दिख रहा है, ये पैरेलल में है, और पैरेलल में इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस क्या होता है, सिंपली पैरेलल में सिंपली हम सभी को ऐड कर लेते हैं, यानी C one C C plus C, तो टोटल इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस कितना आ जाएगा, थ्री सी। इसलिए करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। ओके, इस मेथड को अच्छे से समझना, मैंने भी कैसे किसको किया है, कैसे मैंने इसका एक सिंपल सर्किट बनाया है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, कह रहा है in the basic caesium chlorine crystal structure caesium and chlorine ions are arranged in a BCC configuration as shown in the figure. The net electrostatic force by 8 cesium ion on the chlorine ion is. देखो अब क्या है यहाँ पर, इस क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करोगे।
किसी एक के लिए मैं बात करता हूँ सबसे पहले। तो देखो मान लो अगर मैं इसके लिए बात करता हूँ, ये वाला हमारा नीचे में जो है सीजियम, ठीक, देखो क्या सभी सीजियम आयन क्लोरीन आयन से क्या है सेम डिस्टेंस पर है, मान लो आर डिस्टेंस पर है, ठीक है, सभी आर डिस्टेंस पर है क्योंकि ये बॉडी सेंटर दिया हुआ है, मैं कन्फिगरेशन दिया हुआ है, यानी क्या होता है इसमें क्लोरीन क्या होता है सेंटर में होता है क्यूब के, और सीजियम क्या होता है सभी के कॉर्नर पॉइंट पे होता है हमारा सीजियम आयन, तो सभी इक्वल डिस्टेंस पर होंगे। अब देखो सीजियम क्या करेगा इस क्लोरीन को अपनी ओर खींचेगा, ठीक, सिमिलरली ये इसे खींचेगा, पुल करेगा अपनी ओर, सीजियम अपनी ओर पुल करेगा। सिमिलरली जो ऊपर में सीजियम है, देखो ये सीजियम ऊपर वाला, ये भी इसको अपनी ओर खींचेगा क्योंकि ये भी डिस्टेंस आ रहा है। तो देखो ये भी सेम फोर्स से खींचेगा, ये भी सेम फोर्स से खींचेगा क्योंकि डिस्टेंस इक्वल है और चार्ज भी सेम है। ऐसा क्या होगा कि सिमिलर सभी चार्ज एक दूसरे को अपोजिट खींचेंगे। जैसे इस वाले में देखोगे कि ये इसे अपनी ओर खींचेगा, नीचे लेवल ये भी इसे अपनी ओर खींचेगा और दोनों सेम फोर्स से खींचेंगे। तो क्या होगा कि अगर सभी एक दूसरे को अपोजिट फोर्स से खींचे, equal force and opposite force लगाएँ, तो क्या होता है बॉडी वहीं का वहीं रहता है, हिलता भी नहीं है। जैसे आपने हम रस्सी खींचा खींची खेलते हैं तो जब दो टीम खींचती है और एक समय ऐसा आता है जब दोनों टीम सेम फोर्स लगा रही होती है, उसमें क्या होता है जो हमारा रस्सी होता है वो रेस्ट कंडीशन में होता है, यानी वो मूव नहीं करता होता है। सेम कंडीशन यहाँ पर भी है। तो इस क्वेश्चन को अगर थोड़ा आप कंसेप्चुअली सॉल्व करोगे तो देखोगे इसका आंसर कितना आना चाहिए, नेट फोर्स जीरो, क्योंकि सभी एक दूसरे को इक्वल एंड अपोजिट फोर्स से खींच रहे हैं तो जीरो आंसर आएगा, कोई सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, इस क्वेश्चन का आप याद रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, what is the angle between electric field and equipotential surface. Electric field and equipotential surface के बीच में एंगल कितना होता है? तो देखो अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, अगर ये मान लो पैरेलल इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या होता है? इक्विपोटेंशियल सरफेस होता है ऐसा सरफेस जहां का पोटेंशियल इक्वल हो, इसे कहते हैं इक्विपोटेंशियल सरफेस। यानी ये जो सरफेस है इस पे क्या है, इसे कहते हैं इक्विपोटेंशियल सरफेस। तो ये इक्विपोटेंशियल सरफेस। तो देखो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल सरफेस और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच एंगल कितना होता है यहाँ पर 90 डिग्री। ठीक है, हमेशा कितना होता है दोनों के बीच एंगल 90 डिग्री होता है, ये नेसेसरी कंडीशन है, यानी दोनों के बीच एंगल कितना होना चाहिए हमेशा 90 डिग्री, यानी ऑप्शन नंबर ए। और आज करते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन है, when a magnet is moved with its north pole towards a coil, close coil, the nearer end of the coil acts as. कह रहा है कि मान लो अगर मेरे पास एक एक साउथ पोल एक नॉर्थ पोल, ठीक, एक मैग्नेट हो गया। और मैग्नेट के नॉर्थ पोल को हम टू आवर्स ले जा रहे हैं, यानी इसको हम ऐसे ले जा रहे हैं, मूव कर रहे हैं। कि कहाँ मूव कर रहे हैं, एक कॉइल पे, ऐसे कॉइल के फेस पे। तो क्या करेगा ये इस ये इस कॉइल के सामने आ रहा है। अब इस कॉइल के सामने आएगा तो अकॉर्डिंग टू लेंज लॉ क्या होना चाहिए कि इस पे करंट ऐसे फ्लो करना चाहिए जो इस मैग्नेट को रिपेल करे। अब बताओ इस नॉर्थ पोल को रिपेल कौन करेगा? नॉर्थ पोल को रिपेल करता है नॉर्थ पोल, ठीक, नॉर्थ पोल, ठीक है, नॉर्थ पोल को नॉर्थ पोल रिपेल करेगा, ठीक है। ये इसको इधर रिपेल, इसको रिपेल करना चाहिए। अगर रिपेल तभी करेगा जब ये लूप बिहेव करे एज ए नॉर्थ पोल, और नॉर्थ पोल जब बिहेव करेगा तो उसमें करंट कैसे फ्लो करता है, तो देखो ऐसे बनाते हैं, यानी करंट ऐसे और ऐसे, ठीक। तो करंट तो फ्लो करेगा एंटी क्लॉकवाइज, और इस नॉर्थ पोल को अपोज करने के लिए ये लूप का ये फेस कैसा बिहेव करेगा, एज ए नॉर्थ पोल, ठीक है। ये ऐसा कब हो रहा है, जब हमें जब हम मैग्नेट के नॉर्थ पोल को सामने ले जा रहे हैं, इसलिए। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा होगा, option number A, north pole के जैसा बिहेव करेगा। यही अगर हम नॉर्थ पोल को दूर ले अगर ले जा रहे होते लूप से, तब वो हमारा जो लूप है, ये जो लूप है वो बिहेव करता है as a south pole. Okay, तो ये था आज का हमारा मॉडल paper one Jharkhand board physics class twelve का सेट वन, जिसमें हमने आज डिस्कस किए हैं टोटल थर्टी फाइव क्वेश्चन। अब जल्दी हम पे इस पे आगे जितने सेट हैं टोटल फाइव सेट, हम सभी के वीडियो जल्दी अपलोड करेंगे। तब तक के लिए हमारे वीडियो को, चैनल को एक बार लाइक सब्सक्राइब जरूर करें और सारे सोशल चैनल को भी जरूर लाइक करें, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, ओके, और टेलीग्राम चैनल को भी हमारा जरूर सब्सक्राइब करें। ओके, धन्यवाद।